संपन्न परिवार की बेटी बनी कोठी वाली, ऐसी है gangubai kathiawadi की दर्द भरी कहानी। Gangubai का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था और असली नाम गंगा हरजीवन दास था, जो गुजरात के कठिन बाढ़ में रहती थी। Gangubai का परिवार बड़ा ही संपन्न परिवार था, लेकिन गंगा के सपना कुछ और ही थे। Gangubai जो पहले गंगा हरजीवन दास के नाम से जाने जाती थी, गंगा का परिवार बहुत धनाढ्य था। उसके पिता की एक दुकान थी। उसे दुकान पर उनके पिताजी ने एक नया अकाउंटेंट रखा था। वो अकाउंटेंट बॉम्बे लाल था। गंगा पढ़ाई में होशियार होने के साथ साथ अपने मन में एक सफल अभिनेत्री का सपना भी पाले हुए थी। उसे बस कैसे भी करके मुंबई जाना था और अपना सपना पूरा करना था। जैसे उसे पता चला कि उसके पिता ने एक नया बाबू रखा है, तो उसके मन में राम दीलाल से दोस्ती करने का विचार आ गया। गंगानगर दोस्ती कर ली और धीरे-धीरे दोस्ती प्यार में बदल गई। प्यार इतना हो गया कि दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया। जब गंगा ने अपने पिता से यह बात बताई कि वो और अमृत दोनों आपस में बहुत प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं, तो उनके पिताजी ने साफ शब्दों में मना कर दिया। लेकिन प्यार के आगे किसी की भी नहीं चलती, तो पिता के शब्द भी कैसे चल सकते हैं। दोनों ने भागकर शादी करने का फैसला कर लिया। काठियावाड़ जैसे छोटे से गांव की रहने वाली लड़की, मैं पता नहीं इतनी हिम्मत कहाँ से आई कि वह भागकर शादी कर ली। लेकिन जो भी था उसके मन में, उसने रामदी के साथ भागकर शादी कर ली और सीधा मुंबई को निकल गए। बॉम्बे संगीत में थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि गंगा को अपने पति का चेहरा धीरे-धीरे साफ दिखाई देने लगा था, क्योंकि उनके बीच छोटी-छोटी अनबन पर झगड़ा होता रहता था। हाथ में नौकरी नहीं और राणे को छठ नहीं। इस सोच में आदमी कोई भी काम करने के लिए तैयार हो जाता है। रामदीन ने केवल पाँच सौ रुपये में अपनी पत्नी गंगा को मुंबई के एक मशहूर स्थान रेड लाइट एरिया कामाठीपुरा के एक कोठी वाले को बेच देता है और उसको कहता है कि काम ढूंढने के लिए मुंबई से बाहर जा रहा हूँ, इसलिए कुछ दिन हो अपनी मौसी के साथ उनके घर पर आना।
कम मिलने के बाद मैं तुम्हें मौसी के घर से ले जाऊंगा। रमणीक ने जो कहती रही उसे क्या पता था कि और हमारी के मौसी का घर नहीं बल्कि एक विद्यालय के बाद उसे पता चला कि रामदेव उसे कभी भी लेने नहीं आएगा और अब इस हालत के बाद वह अपने गांव भी नहीं जा सकती। फिल्म जब से गंगा उसको उसे उठे उठे पर आई थी तब से वह चर्चा में थी। उसे वहाँ सब gangu का कर बुलेट थे। gangu का कोठा कामाठीपुरा में पड़ता था और वहाँ का एक खूनखार गुंडा है जिसका नाम शौकत खान था। उसे भी जब पता चला कि कोठी में एक नई लड़की आई है और बहुत ही सुंदर है तो अगले दिन वो कोठी में पहुंचकर गंगा को घसीटते हुए उसकी मर्जी के बिना शारीरिक संबंध बनाता है, पीटता भी है और नोचता भी है और मारता भी है। उसके ऊपर बिना पैसे दिए भी चला जाता है। पहली बार तो गंगा को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन दूसरी बार भी जब उसके साथ ज़बरदस्ती करी तो उसने ठान लिया कि वह दिया कर रहेगी। अपने आस-पास से पता किया तो उसे उसका नाम और उसके मालिक करीम लाल का नाम मालूम हुआ। करीम लाल ने उसे आश्वासन दिया कि अगली बार सौगात आए तो मुझे बताना, मैं उसका इलाज कर दूंगा। इस आश्वासन पर गंगा ने करीम लाल के हाथ में एक धागा बांधकर उसे अपना भाई बना लिया। किसी ने भी आज के बाद ज़बरदस्ती की तो अपनी जान गंवा बैठूंगे। उसे घटना के बाद से gangu gangubai बन गई। gangubai का दबदबा इतना हो गया उसके नाम कर दिया गया। फिर अपने दबंग अवतार के साथ उसने कोठी में काम करने वाली वेश्याओं के लिए बहुत सारे अच्छे काम किए। गुंडे उसे कोठी में आने से डरते थे। वेश्याओं के बच्चों को पढ़ाने का जिम्मा ले लिया। बिना अपनी मर्जी के आई लड़कियों को अपनी कोठी में नहीं रखती थी। कोठी पर रहने वाली लड़कियों के लिए gangubai gangu माँ थी। उन, उनके हक की बात करने के लिए उसे समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से भी मिली थी। gangubai का धमाका इतना था कि कामाठीपुरा में कोई भी काम उसके पीछे बिना नहीं होता था। मतलब कि कोई भी छोटा सा काम।
करने के लिए उसके कोठी तक आना पड़ता था। ऐसी थी को बनाने के लिए उसे किसी ने राजनीति में उतारने को कहा। उसका भाषण सुनने के लिए पूरा आज़ाद मैदान भर गया और 1960 में सभी अखबारों के फ्रंट पेज पर उनके भाषण का कवरेज था। भाषण में दमदार दिया था। उसे भाषण से पूरा बॉम्बे तारा गया था। Gangubai की मृत्यु साधारण तरीके से ही हुई थी और जब इनकी मौत हुई थी तब पूरे भारत के कोतों में मातम छा गया था। आज भी किसी भी कोठी में चले जाएंगे तो Gangubai की तस्वीर जरूर मिलेगी, क्योंकि विद्यालय वाले इन्हें अपना भगवान मानते हैं। ऐसे ही कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेने। धन्यवाद।